तो गई जैसा है कि लाश्ट विक के राव में हमें कई सारी बड़ी चीज़े देखने को मिली थी बट इस विक का राव कुछ कम नहीं होने वाला है क्योंकि यहां पर हमें ब्रॉक लजनर एंड ओमोस आमने सामने आते वे दिखने वाले है वैसल मेनिया के लिए एक बड़ा म यह ने कर दी यह ओफिशल वोई कि हमें एज कॉल आउट करते वे दिखने वाले फिन बैलर को जैसा कि आप सब जानते ही हो लाश्ट विक के राव में फिन बैलर एंड जॉनी गरगनों की बीच मैच देखने को मिल रहा था जिस मैच में एज का रिटर्ण देखने को मिलता और इस विक के राव में एज हमें कॉल आउट करते वे दिखने वाले फिन बैलर को यानि कि यह दोनों आने वाले फेज टू फेज और आप सब जानते ही यह लगबख पुरी तरह सत कर्फरम है कि हमें एज वर्सेस फिन बैलर का मैच देखने को मिलने वाला है वैसल मैच हो होने वाला है और इस मैच में हमें डीमन बैलर देखने को मिलेगा तो क्या ऐसा कुछ होता है या फिट नहीं सो इस विक के राव के इस सेग्मेंट से आप सबको लगभख सारी चीज यह क्लियर होते वे दिख सकती है इसके बाद नेक्ट तिंग जिसे डवी ने कंफरम कर द ब्रौक क्लेजनर एंड ओमास आपने सामने नहीं आये है बस ब्रौक क्लेजनर ने अटैक किया है MPP पह लेकिन इस विक के राव में Brock Lesnar F5 दे पाते हो Omas को या फिर Omas यह में attack करते हुए दिखते है Brock Lesnar पर इसके बाद जो next match WWE ने कर दिया है official वह एक tag team match Johnny Gargano and Dexter Lumis versus the judgment day की बीच तो ये एक random समेच है जादा chances है कि यहाँ पर आप सबको Johnny Gargano and Dexter Lumis की जीत होते हुए दिखने वाली है इसके बाद next match जो WWE ने कर दिया है official वह है Elias versus Bronson Raid की बीच तो इनके back stage segment के बाद इनका में match बनते वे दिखा और आप सब जानते ही हो जादा chances यह है कि यहाँ पर आप सबको जीत होते वे दिखने वाली है Bronson Raid की इसके बाद next match जिसे WWE ने कर दिया है official वह है आसका ने face किया करमेला को और इस विखा में बियंका बेलेर face करते वी दिखने वाली है Chelsea Green को और यह ओबियस से यहाँ पर जीत होने वाली है बियंका बेलेर की इसके बाद next बात कर ली जाए John Cena and Austin Theory के बारे में जैसा कि guys last week के राओ में हमें John Cena का return देखने को मिला और उनका match official होते वे दिखा Austin Theory के साथ United States Championship के लिए WrestleMania 39 में इस विख के राओ में डाओ डबली यह अर्वटाइज नहीं करीए John Cena को इसलिए chances है कि इस विख के राओ में John Cena नहीं आने वाले बठा अपडेट यह है कि John Cena road to WrestleMania में सामिल रहने वाले यानि कि WrestleMania से पहले वो आप सब को कुछ और राओ में देखने को मिलेंगे इसलिए इस विख के राओ में chances कम एकी John Cena आए तो हमें Austin Theory प्रोबो कट करते वे दिख सकते हैं John Cena पर इसके बाद next बात कर लिजा है Seth Rollins और Logan Paul के बारे में जैसा कि last week के राओ में Seth Rollins ने Logan Paul को face to face आने को बोला ताकि वो अपना बदला ले पाए Logan Paul से बट Logan Paul ने Miz की help से Seth Rollins पर ही कर दिया attack और जाहिर सी बात है कि Seth Rollins काफ जादा गुस्से में होने वाले तो इस week के राओ में अगर Logan Paul आते हैं Bloodline वर्सेस Kevin Owens, Sammy Zane and Cody Rhodes के फ्यूड के बारे में जैसा कि आप सब जानते ही हो Bloodline सेम पेज पर आ चुकी है and last week के राओ में हमें Sammy Zane and Cody Rhodes एक साथ आते हैं वे दिखें बट अभी तक Sammy Zane and Kevin Owens एक साथ नहीं आए यानि कि इस week के राओ में या फिर आने वाले किसी राओ के एपिसोड में चांसेस लगबग पूरे है कि Kevin Owens भी हमें सामिल होते हुए दिखने वाले इनकी टीम में Usos versus Kevin Owens and Sammy Zane का मैच Rumor Day Tag Team Championship के लिए WrestleMania 39 में वहीं SmackDown में तो आप सब को पता है ये Cody Rhodes and Sammy Zane ने अटेक गया था उसोस पर तो जाहिर सी बात है Bloodline Cody Rhodes and Sammy Zane से जबुर से बदला लेना चाहेगी और जैसा कि मैंने आप सब को बताया ही था आप सब को Cody Rhodes and Romary Days की फ्यूड राओ एंडि स्मैक डाउन दोनों पर चलते हुए दिखने वाली है because जो next week का राओ होने वाला यानि की 20th March का राओ इसके बाद वाला राओ वहाँ पर आप सब को Romary Days देखने को मिलने वाले है तो उसोस के तो इस week के राओ में चांसेस है कि वो आप सब को देखने को मिल सकते मेभी क्या पता में Romary Days भी देखने को मिल जाए जो कि आकर अटेक करने की कोसिस करे Cody Rhodes and Sammy Zane पर So guys यहीं वो कुछ बड़ी चीज़े थी जो कि हमें इस week के मडे राओ के एपिसोड में देखने को मिल सकती है लेकिन आप सब मुझे ये comment करकर जहूर से बताना इतनी सारी चीज़ों में आप इस week के राओ में विक के राओ में हमें कई सारी बड़ी चीज़े देखने को मिली थी बट इस week कर राओ कुछ कम नहीं होने वाला है क्योंकि यहां पर हमें Brock Lesnar and Almost आमने सामने आते वे दिखने वाले है WrestleMania के लिए एक बड़ा मैच होते वे दिखने वाला है ओफिशियल इसके लावा और भी काफी कुछ और आज की इस वीडियो में यहीं बात करने वाला हूँ कि हमें क्या कुछ देखने को मिलने वाला है इस week के मड़े राओ के एपिसोड में तो सबसे पहली चाहिज जिसे WWE ने कर दी है ओफिशियल वोई कि हमें एज कॉल आउट करते वे दिखने वाले फिन बैलर को जैसा कि आप सब जानते हैं लाश्ट विक के राओ में फिन बैलर एंड जॉनी गरगनों की बीच मैच देखने को मिल रहा था जिस मैच में एज का रिटर्ण देखने को मिलता है जो कि फिन बैलर को मैच हरवा देते हैं और इस विक के राओ में एज हमें कॉल आउट करते वे दिखने वाले फिन बैलर को यानि कि ये दोनों आने वाले फेज टू फेज और आप सब जानते हैं ये लगभग पुरी तरह सत कंफरम है कि हमें एज वर्सेस फेन बैलर का मैच देखने को मिलने वाला है वैसल मिनिया 39 में बट डाउट ये है जो रूमर्स आया थी कि ये हैली नसल मैच होने वाला है वो ये है कि हमें Brock Lesnar और Omas आमने सामने आते वे दिखने वाले यानि कि इनका हमें फेज टू फेज सेगमेंट देखने को मिलने वाला है ज़न ज़सा कि आप सब जानते हैं Brock Lesnar और Omas का मैच लगभग दो विक पहले के रॉब में ऑफिशल हो गया था बट अभी तक Brock Lesnar and Omas आमने सामने नहीं आये हैं बस Brock Lesnar ने अटैक किया है MBP पर लेकिन इस विक के रौ में WWE ने इस बात को कर दिया है confirm कि Beast Incarnate Brock Lesnar and Nigerian Giant Omas हमें आमने सामने आते हैं दिखने वाले हैं सबी CH के लिए काफ जात है excited है कि क्या यहाँ पर हमें Brawl देखने को मिलेगा हो और अगर देखने को मिलता है तो क्या Brock Lesnar F5 दे पाते हैं Omas को या फिर Omas हमें अटैक करते हैं Brock Lesnar पर इसके बाद जो next match WWE ने कर दिया है official वो है एक tag team match Johnny Gargano and Dexter Lumis versus the judgment day की बीच सो यह एक random match है जादा chances है कि यहाँ पर आप सबको Johnny Gargano and Dexter Lumis की जीत होते वे दिखने वाली है इसके बाद next match जो WWE ने कर दिया है official वो है Elias versus Bronson Reed की बीच तो इनके back stage segment के बाद इनका में match बनते वे दिखा और आप सब जानते हैं जादा chances यह है कि यहाँ पर आप सबको जीत होते वे दिखने वाली है Bronson Reed की इसके बाद next match जिसे WWE ने कर दिया है official वो है Bianca Belair versus Chelsea Green के बीच जैसा कि Bianca Belair and Asuka का match होने वाला WrestleMania 39 में बट अभी यह दोनों एक तरह से tag team के थोर पर काम कर रही है रहा में Because Carmilla and Chelsea Green एक team में और last week Asuka ने face किया Carmilla को और इस week हमें Bianca Belair face करते वी दिखने वाली है Chelsea Green को एंड यह obvious है यहाँ पर जीत होने वाली है Bianca Belair की इसके बाद next बात कर ली जाए John Cena and Austin Theory के बारे में जैसा कि guys last week के रह में हमें John Cena का return देखने को मिला एंड उनका match official होते वे दिखा Austin Theory के साथ United States Championship के लिए WrestleMania 39 में तो इस week के रह में doubtably यह advertise नहीं करिए John Cena को इसलिए chances है कि इस week के रह में John Cena नहीं आने वाले बठाँ अपडेट यह है कि John Cena Road to WrestleMania में सामिल रहने वाले यानि कि WrestleMania से पहले वो आप सब को कुछ और रह में देखने को मिलेंगे इसलिए इस week के रह में chances कम एकी John Cena आये तो हमें Austin Theory प्रोबो कट करते वे दिख सकते हैं John Cena पर इसके बाद next बात कर ली जाए Seth Rollins और Logan Paul के बारे में जैसा कि last week के रह में Seth Rollins ने Logan Paul को face to face आने को बोला ताकि वो अपना बदला ले पाए Logan Paul से बट Logan Paul ने Miz की help से Seth Rollins पर ही कर दिया अटैक और जाहिर सी बात है कि Seth Rollins काफी अदा गुस्से में होने वाले तो इस week के रह में अगर Logan Paul आते हैं Logan Paul पर तो वो हमें अटैक करते वे दिखी सकते लेकिन Miz तो मौजूद रहने ही वाले है इसलिए चांसेस अच्छे कास है कि Miz आफ सबको बुरी तरह से पिटते हुए दिखने वाले है इसके बाद वाइनली बात कर ली जाए The Bloodline वर्सेस Kevin Owens, Sammy Zane and Cody Rhodes के फ्यूट के बारे में जैसा कि आप सब जानते हैं Bloodline सेम पेच पर आ चुकी है और लाश्ट विक के राव में हमें Sammy Zane and Cody Rhodes एक साथ आते वे दिखें बट अभी तक Sammy Zane and Kevin Owens एक साथ नहीं आये यानि कि इस विक के राव में या फिर आने वाले किसी राव के एपिसोड में चांसेस लगबग पूरे है कि Kevin Owens भी हमें सामिल होते वी दिखने वाले इनकी टीम में Because Usoz versus Kevin Owens and Sammy Zane का मैच Rumored Tag Team Championship के लिए WrestleMania 39 में वहीं SmackDown में तो आप सबको पता है ये Cody Rhodes and Sammy Zane ने अटेक किया था उसोज पर तो जाहिर सी बात है Bloodline Cody Rhodes and Sammy Zane से ज़गूर से बदला लेना चाहेगी और जैसा कि मैंने आप सबको बताया ही था आप सबको Cody Rhodes and Romary Drain's की Fury Raw and SmackDown दोनों पर चलते वे दिखने वाली है विकॉस जो Next Week करो होने वाला यानि की 20th March करो इसके बाद वाला रो वहाँ पर आप सबको Romary Drain's देखने को मिलने वाले है तो उसोज के तो इस Week करो में चांसेस है कि वो आप सबको देखने को मिल सकते मेभी क्या पता हमें Romary Drain's भी देखने को मिल जाए जो कि आकर अटेक करने की कोसिस करें Cody Rhodes and Sammy Zane पर So guys यहीं वो कुछ बड़ी चीज़े थी जो कि हमें इस Week के मडेरा ट्रॉक एपिसोड में देखने को मिल सकती है लेकिन आप सब मुझे ये कॉमेंट करकर जहूर से बताना इतनी सारी चीज़ों में आप इस Week के रहा में किस चीज़ के लिए सबसे जादा एकसाइटेड है इसके लावा अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और चैनल को सबस्क्राइब करने के साथ साथ उसके बगल वाले बैल एकन को भी ज़रूर प्रैस कर दीजिए तो मिलते है गाईज अगली वीडियो में